देखो यार, ईमानदारी से सच सच बताना, थोड़ी देर के लिए बिल्कुल दक हो गई थी ना, मुंह में आ गए थे ना, मतलब वो बीच में एक फेज आया था यार, सिर्फ ग्राउंड में सन्नाटा नहीं था, मतलब पूरी सड़कों पर सन्नाटा छा गया था। मतलब ऐसा लग रहा था कि यार बस विकेट मिल जाए, अब कुछ और नहीं चाहिए, बस कैसे भी करके विकेट मिल जाए, ये हालत हो गई थी। और मैंने तुमको कहा भी था जब हमने इनिंग के बीच में वीडियो किया था, उसमें मैंने बोला भी था कि भैया आज मैच होने वाला है, आप ये नहीं सोच सकते कि इंडिया ने 400 रन बोर्ड के ऊपर टांग दिए हैं तो बस काम खत्म। नहीं, इसी न्यूजीलैंड की टीम ने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी ऐसा ही गेम दिखाया था और वहां तो बिल्कुल नजदीक पहुंच गए थे। यहां तो फिर भी mohammad shami ने जादू चला दिया, और mohammad shami ने क्या जादू दिखाया भाई साहब, क्या जादू दिखाया। एक कैच छोड़ने की कीमत अगर कोई व्यक्ति 7 विकेट लेकर चुका रहा है तो भैया कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है कैच छोड़ने से। mohammad shami ने एक कैच छोड़ा था, सोशल मीडिया पर लोग शुरू भी हो गए थे, लेकिन उनको क्या पता था कि mohammad shami आने वाले कुछ ही घंटों में क्या कर गुजरने वाला है। बंदे ने आज जो गेम दिखाया है ना यार, मतलब उस गेम की अगर आप आज मिसाल नहीं दोगे तो कब दोगे। आज mohammad shami ने जो परफॉर्मेंस करके दिखाई है ना, वो परफॉर्मेंस ऐसी है जो आप सालों तक याद रखो। आशीष नेहरा ने इंग्लैंड के खिलाफ 2003 world cup में I think 6 wicket लिए थे, आज तक याद किए जाते हैं। और फिर ये तो mohammad shami ने सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड जैसी पक्की टीम के खिलाफ लिए 7 विकेट, कम नहीं होते। और बहुत अच्छा लगा मुझे आज mohammad shami को मैन ऑफ the match दिया गया, बहुत बढ़िया लगा और वो पूरी तरीके से डिजर्विंग भी थे, इसीलिए और भी ज्यादा अच्छा लगा। भारत ने आज न सिर्फ ये मैच जीता है बल्कि क्लिनिकल तौर पे बताया है कि 9 में से 9 मैच जीतना मजाक नहीं होता है और 10वां मैच सेमीफाइनल हो तो सोने पे सुहागा होता है। rohit sharma ने मैच की शुरुआत करी थी ताबड़तोड़ खेल के साथ में और mohammad shami ने उसको खत्म किया है अपने चिर परिचित अंदाज में। mohammad shami ने अब इस world cup में मात्र 6 मैच खेलकर 23 विकेट लिए हैं। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि mohammad shami की परफॉर्मेंस कितना बेहतरीन है, तो इससे पहले जो बेस्ट था वो 21 विकेट था, जहीर खान ने लिए थे और जहीर खान ने ये 21 विकेट लिए थे 9 इनिंग में। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि mohammad shami किस तरह का खेल दिखा रहे हैं। बहुत बेहतरीन फॉर्म में है mohammad shami और बता रहे हैं कि हाँ हम बिल्कुल तैयार हैं। दरअसल इस world cup में ऐसा अधिकतर मैचेस में हुआ है, जब भी टीम फंसी है तब किसी ना किसी खिलाड़ी ने हाथ ऊपर करके बोला है कि यार मैं करके दूंगा। आज जसप्रीत बुमराह का दिन थोड़ा ठीक था, ठीक था नहीं, शुरुआत के ओवर में उनके काफी ज्यादा वाइड्स जा रही थी, लाइन सही नहीं पकड़ में आ पा रही थी। ऐसे में mohammad shami ने आते से ही पहली बॉल पे विकेट निकाला था। तो Mohammed Shami from the word go आज बहुत अच्छा परफॉर्म किए और आज इस तरह की टीम की परफॉर्मेंस रही है, उसको देखने के बाद आप बिल्कुल कह सकते हैं कि ये एक वर्ल्ड चैंपियन टीम की ही परफॉर्मेंस है।
हम तो भाई दूज मनाने के लिए थोड़ी देर के लिए चले गए थे, लेकिन वहां पर भी यकीन मानिए बैठे बैठे बस कानों में कमेंट्री ही चल रही थी कि बस विकेट गिर जाए, ऐसी परिस्थिति हो गई थी। और मैं बता रहा हूं आपको, केन विलियमसन और मिचेल की अगर वो पार्टनरशिप थोड़ी और चल जाती ना, तो आज मैं इतना खुश होकर यहाँ बैठा नहीं होता और आप इतना खुश होकर मेरा वीडियो नहीं देख रहे होते। लिटरली डैरिल मिचेल ने जो लीग मैच हुआ था न्यूजीलैंड से, उस मैच में भी डैरिल मिचेल ने ही सेंचुरी मारी थी, और अगर मैं गलत नहीं हूं तो उसमें भी शायद 131 मारे थे, आज भी 134 मारे। तो न्यूजीलैंड की टीम से अगर कोई बैट्समैन इंडिया को परेशान कर रहा है तो भैया वो डैरिल मिचेल ही। मतलब आपको अगर पटाखों की आवाज सुनाई दे रही हो तो भाई पटाखों का माहौल पूरा चालू हो चुका है। ऐसा लग रहा है छोटी दिवाली आज ही मना ली जाएगी। भाई कुछ पटाखे 22 जनवरी के लिए ही बचा के रखिएगा, बहुत बड़ा दिन है हम लोगों के लिए। तो अगर हम लोग यहाँ बात करें अब स्कोर कार्ड के बारे में, तो भाई इंडिया ने सबसे पहले तो बैटिंग करते हुए rohit sharma की ताबड़तोड़ ओपनिंग बैटिंग, उसके बाद virat kohli और shreyas iyer की सेंचुरी और शुभमन गिल के बेहतरीन तरीके से बनाए हुए 80 रनों की बदौलत 397 रन पोस्ट किए थे बोर्ड के ऊपर। सेमीफाइनल हो, लीग मैच हो, हर एक मैच के लिए ये स्कोर एक बहुत बड़ा स्कोर है। सेमीफाइनल जैसे नॉकआउट के लिए ये स्कोर आपको प्रेशर में डालने के लिए बिल्कुल काफी होता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है न्यूजीलैंड जिस माइंडसेट के साथ में बैटिंग करने के लिए बाहर आई, वो लोग इस स्कोर को लेकर तो शायद कुछ सोच ही नहीं रहे थे। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो लोग इस माइंडसेट के साथ में आए थे कि यार हमको तो बस खेलना है, हमको और किसी चीज से मतलब नहीं है, हमको तो बस खेलना है, और इसीलिए वो लोग इतना बड़ा स्कोर बना भी पाए। रचिन रविंद्र से हालांकि काफी उम्मीद थी, पर वो आज के मैच में खरे उतर नहीं पाए। शुरुआत की बात करें तो सबसे पहले न्यूजीलैंड की तरफ से ओपनिंग करने के लिए डेवोन कॉनवे और रचिन रविंद्र आए थे। दोनों ने ही तेरह-तेरह रनों की पारी खेली और दोनों ही बहुत जल्दी आउट हो गए शामी के हाथों। इसके बाद विलियमसन आए, विलियमसन ने अच्छी पारी खेली डैरिल मिचेल के साथ में। विलियमसन ने 73 बॉलों में 69 रन बनाए, वहीं डैरिल मिचेल ने 119 बॉलों में 134 रन बनाए। और जब तक डैरिल मिचेल खड़ा रहा तब तक लगता रहा कि बस ये मैच अभी इंडिया हार जाएगा या अब इंडिया हार जाएगा। खैर, लेकिन बस इंडिया के पास आज के मैच में 80-90 रनों का थोड़ा कुशन जरूर था, क्योंकि इन लोगों ने बैटिंग शुरुआत में अच्छी कर ली थी। इसके अलावा लेथम 0 पे आउट हुए और ग्लेन फिलिप्स 41 रन बनाकर आउट हुए, इनने भी काफी अच्छी पारी खेली, पर इसके बाद कोई टिक नहीं पाया। चैपमैन, सेंटनर थोड़ी बहुत उम्मीद थी, पर ये लोग भी टिक नहीं पाए और mohammad shami ने 7 विकेट लिए। और अगर आपने प्रेजेंटेशन सेरेमनी सुनी हो तो सुनील गावस्कर जी ने आज एक बहुत अच्छी बात कही। दरअसल ये मैच शुरू होने के पहले ही इंग्लिश मीडिया से कुछ बातें खड़ी, खड़ी होना शुरू हो गई थी कि भारत ने ऐन मौके पर जो है पिच बदल दी है और पिच को बदलकर ऐसे किया जा रहा है कि भैया वो इंडिया को फेवर करे। यहां पर सुनील गावस्कर जी ने एक शब्द का इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा मोरॉन। मोरॉन का मतलब क्या होता है ये आप लोग डिक्शनरी में जाकर देख लीजिएगा, पर एक अपशब्द होता है ये। इन्होंने कहा कि ये मोरोन्स को कोई मतलब नहीं है, इनको सिर्फ हेडलाइन लिखनी होती है और क्योंकि इनकी टीम बाहर हो गई और इनको हेडलाइन नहीं मिल रही, इसलिए इस तरह की फालतू बातें ये लोग लिख रहे हैं।
सुनील गावस्कर जी का ऑन कैमरा आकर, ऑन एयर आकर इतनी बड़ी बात कहना बताता है कि वाकई में ये चीज बहुत घटिया है जो इंग्लिश मीडिया की तरफ से करी गई। मतलब पिच बदल दी भारत ने, क्या बकवास है। ऐसा तो है नहीं इंडिया ने पिच एंड मोमेंट में बदली, जो भी कुछ हुआ था वो कई दिनों पहले ही हो गया था। टॉस के पहले दोनों टीमों को पता था कैसी पिच होने वाली है। और फिर इंडिया के लिए वानखेड़े तो दूसरा घर है, यहां पर तो आप इनको किसी भी पिच पे खिला दो, अरे घास पे खिला दो, इंडिया जीत जाएगी। तो जाहिर सी बात है, इन सब दकियानूसी बातों का तो कोई सेंस है नहीं। इंडिया ने बहुत अच्छा गेम खेला है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, अपने 10 में से 10 मैच इंडिया ने जीते हैं, काफी बढ़िया स्ट्रीक है। और सबसे बड़ी बात, जो डोमिनेंट परफॉर्मेंस इंडियन टीम ने दिखाई है, ना सिर्फ बैटिंग में बल्कि बॉलिंग में भी। फील्डिंग को लेकर जरूर आज हम कह सकते हैं थोड़ा सा लचरपना देखने के लिए मिला, कुछ कैचेस भी छूटे। बस शुक्र की बात यह है कि कैच छूटने के साथ मैच नहीं छूटा, क्योंकि कैच के साथ में अगर मैच छूट जाता तो शायद समस्या थोड़ी ज्यादा गंभीर हो जाती। तो यहां पर सबके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती आई थी कि भाई क्या इंडिया सेमीफाइनल जैसे बड़े नॉकआउट मैच में परफॉर्म कर पाएगा, क्योंकि अगर हम बात करें तो 2011 के बाद से, या यूं कहूं टू बी प्रिसाइज 2013 के चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल जीतने के बाद से इंडिया ने कुल मिलाकर 10 बड़े आईसीसी इवेंट्स के नॉकआउट खेले हैं, जिनमें से उसको 8 में हार मिली। तो ये एक बहुत बड़ा मौका था इंडिया को अपनी पॉइंट को प्रूव करने का। और फिर rohit sharma एक नई लेगेसी को भी लेकर आए हैं। शुरुआत में rohit sharma की काफी आलोचनाएं हो रही थी, लेकिन rohit sharma की कप्तानी ने बता दिया है कि वो कितने एग्रेसिव तौर पर इस समय कप्तानी कर रहे हैं। 400 रन ऑलमोस्ट बनाने के बावजूद भी rohit sharma ने एक सेकंड के लिए भी अपने कंधे झुकने नहीं दिए, खुद को रिलैक्स नहीं होने दिए, और वो खुद रिलैक्स नहीं हुए तो उनकी टीम भी रिलैक्स नहीं हुई। और शायद यही नतीजा है कि इसीलिए आज हम इतनी बड़ी जीत को नसीब से देख पाए। अभी कुछ समय पहले बातें चल रही थी कि स्टार sports जो है virat kohli को कुछ ज्यादा ही दिखा भी रहा है। मैं virat kohli का बहुत बड़ा फैन हूं, लेकिन ये चीज मुझे भी फील हुई थी। rohit sharma को उनका ड्यू क्रेडिट मिलना चाहिए और mohammad shami ने जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है, मैं आपको बता दूं, अगर यही परफॉर्मेंस पाकिस्तान के किसी बॉलर ने या इवन ऑस्ट्रेलिया के भी किसी बॉलर ने दी होती ना, तो अभी तक पूरी दुनिया पागल हो रही होती। बट क्योंकि हमारे ही देश की मीडिया हमारे ही खिलाड़ियों के बारे में अच्छे से लिखने में कतराती है, शायद इसीलिए हम कहीं ना कहीं पीछे छूट जाते हैं। क्या कहना है आप लोगों का आज के मैच के बारे में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको आज के मैच से जुड़े हुए मीम्स देखने हैं तो सुबह मेरे वीडियो को चेकआउट करना ना भूलिएगा। मेरे वीडियो फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।